Welcome students. Students अब आते हैं हम Chapter-16 Analyzing Data, अध्याय सोलह आंकड़ों का विश्लेषण का क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज टू प्रश्न दो का question number two. Question number one हम प्रीवियस वीडियो में कर चुके थे। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या फाइंड आउट करना है, जेड। जेड यानी कि Bahulak, Mode अपने को ज्ञात करना है। तो मैं जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूं कि अगर तीनों अगर पूछा, तीनों में से अगर कोई दो पूछा जाए और उसमें से अगर Mode दिया जाए तो आप इसी को बनाना, क्योंकि ये बहुत ईजी है, ठीक है। तो इसको हम समझते हैं। देखिए हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों को समझ में आएगा, दोनों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल समझ में आएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ आपको Mode निकालना है, Bahulak निकालना है। क्या दिया, एक वर्ग एक ग्रुपिंग में दिया हुआ है और एक फ्रीक्वेंसी दी है जिसे हम क्या बोलते हैं, बारंबारता बोलते हैं, ठीक है। और हमको दिख रहा है कि ये जो श्रेणी है, सीरीज है, कौन सा ग्रुप्ड सीरीज है, सतत श्रेणी। और मैं आपको जब इंट्रोडक्शन बता रहा था तब मैं आपको बोला था कि फॉर्मूला आपको बता दिया था, लेकिन कैसे यूज होगा क्या है वो नहीं बताया था क्योंकि थोड़ा टाइम टेकिंग था करके। लेकिन यहां समझते हैं। तो देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है, z Bahulak mode equals to L plus L मतलब कि लोअर लिमिट, ठीक है, लोअर लिमिट यानी कि निम्न, ठीक है, हम बोल सकते हैं निम्न पद बोल सकते हैं, लोअर लिमिट। क्या कैसे निकालेंगे लोअर लिमिट समझेंगे, पहले समझिए। L मतलब कि लोअर लिमिट, F यानी कि पहला फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी वन, पहला बारंबारता, एफ जीरो यानी कि उसके पहले का, एफ वन के पहले का एफ जीरो हो जाएगा, एफ टू यानी कि एफ वन के बाद का हो जाएगा। और एच क्या होता है, डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है, लिमिट का डिफरेंस होता है, ठीक है ना, मतलब जो अंतराल बनता है ना उसका अंतर होता है। अब देखो कैसे निकालते हैं सबको वो समझते हैं। सबसे पहले तो देखो, सबसे पहले आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो फॉर्मूला कुछ नहीं, दो तीन बार इसको लिखोगे याद हो जाएगा ये, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और बहुत ईजी फॉर्मूला है, ठीक है, मेथड भी बहुत ईजी है। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन बनाने का आएगा, फॉर्मूला लिख लेना आप में। फॉर्मूला देखोगे उससे क्या होता है कि अपने को पता चलता है कि कौन कौन सा टर्म अपने को ज्ञात करना है, कौन कौन सा टर्म, कौन कौन सा पद पता होना चाहिए। जैसे कि इसको मैं लिख दूं तो मेरे को पता है कि एल निकालना है, एच निकालना है, F zero, F one, F two, ये सब निकालना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले कि क्या लिखेंगे, एल इक्वल्स टू, ठीक है, एल क्या होगा, लोअर लिमिट। तो लोअर लिमिट अभी नहीं निकाला जा सकता, कब निकालेंगे उसके लिए सबसे पहले हमको फ्रीक्वेंसी पता होना चाहिए, बारंबारता, जो कि है एफ वन। तो एफ वन हम यहाँ पे लिखेंगे गिवन दिया है, ठीक है, हिंदी मीडियम वाले क्या लिखेंगे, दिया है। एफ वन फ्रीक्वेंसी वन क्या होता है, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी वन क्या होगा, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी होगा, मतलब सबसे अधिक बारंबारता जो होगा। तो बारंबारता का टेबल देखो, फ्रीक्वेंसी का सबसे हाईएस्ट क्या है, सोलह है, तो सोलह क्या हो जाएगा आपका, एफ वन हो जाएगा, सबसे हाईएस्ट है, सबसे बड़ा है, तो सोलह क्या हो जाएगा आपका, एफ वन हो जाएगा। तो F one equal to sixteen हो गया। इसके पहले का एफ जीरो और इसके बाद का एफ टू, तो एफ जीरो क्या हो जाएगा, सोलह के पहले क्या दिया पांच, वो हो जाएगा एफ जीरो, और एफ टू क्या हो जाएगा, सोलह के बाद का एफ वन के बाद का एफ टू यानी कि बारह।
क्लियर है ना। F zero F one F two तो पता चल गया, चलो इसका काम तो हो गया। एल और एच बच गया, ठीक है। तो एल और एच का देख लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपका एफ जीरो, ये हो जाएगा एफ वन, क्लियर। चलो अब देखते हैं लोअर लिमिट। लोअर लिमिट किसको देखते हैं, देखो जो फ्रीक्वेंसी था ना, जो एफ वन आया था उसका हम लिमिट देखेंगे। ये है लोअर लिमिट, ये है हाई, हायर लिमिट, निम्न पद उच्च पद, ठीक है। तो लोअर लिमिट एल फॉर, तो कितना आ गया इसका, इसी का अगर सामने देखें तो लोअर लिमिट ये है हंड्रेड, तो कित क्या होगा, एल इक्वल्स टू हंड्रेड हो जाएगा, लोअर लिमिट हंड्रेड है, क्लियर। अब देख लेते हैं इसका एच, एच यानी कि क्या होता है, एच मतलब कि डिफरेंस होता है, ठीक है, एच इक्वल्स टू डिफरेंस किसका, लिमिट का, lower limit minus higher limit, ठीक है। तो sorry higher limit minus lower limit, वैसे में माइनस में आ जाएगा ना। तो हायर लिमिट क्या है एक सौ पचास, तो एक सौ पचास में हम माइनस कर देंगे सौ, ठीक है, इसी फ्रीक्वेंसी के आगे का लिमिट को ही मानकर चलेंगे। तो एक सौ पचास माइनस सौ क्या हो जाएगा पचास, तो एच का वैल्यू आ गया पचास, सभी का वैल्यू पता चल गया, वहां पुट कर देंगे। अब यहां से हम यहां कंटिन्यू करते हैं, क्लियर है ना। तो चलो ये डाटा दिया था, अब यहाँ पे पुट करके कैलकुलेशन करते हैं। Z Bahulak mode equals to क्या हो जाएगा लोअर लिमिट, तो लोअर लिमिट क्या है हंड्रेड, तो ये हो जाएगा hundred plus in bracket F one minus F zero, तो एफ वन का वैल्यू क्या है सोलह, सोलह माइनस एफ वन का एफ जीरो का वैल्यू क्या है फाइव बट्टे two times of F one, तो एफ वन का वैल्यू क्या है सोलह, तो two times of sixteen minus F zero का वैल्यू क्या है फाइव, एफ टू का वैल्यू क्या है ट्वेल्व इंटू एच, तो इंटू एच का वैल्यू क्या आया था पचास, तो पचास क्या हो जाएगा गुणा में, क्लियर। इसको कैलकुलेट कर देते हैं। चलो सबसे पहले ब्रैकेट का हम सॉल्व करेंगे। देखो इसको सॉल्व करते वक्त आपको पता होना चाहिए बॉडमास, ठीक है, ये बहुत पुराना है, आपको पता होगा। सबसे पहले ब्रैकेट, फिर ऑफ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन, ठीक है ना, ये तो आपको पता होगा। चलो तो हंड्रेड सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, सोलह में पांच घटाएंगे क्या बचेगा ग्यारह, सोलह दूनी बत्तीस, ये हो गया बत्तीस, माइनस पांच माइनस बारह, तो ये क्या हो जाएगा सत्रह हो जाएगा ना, माइनस सत्रह हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस सत्रह, क्लियर है ना, पांच दो सात, ठीक है। तो बारह में सात घटाएंगे क्या बचेगा तीन इधर दो इधर पांच, ये हो जाएगा दो में एक, ये हो जाएगा एक, पंद्रह, ठीक है, ये हो जाएगा फिफ्टीन, और इंटू क्या है फिफ्टी है। अब क्या करेंगे हम, देखो पहले हम ऐड नहीं कर सकते, ऐड बाद में, पहले मल्टीप्लीकेशन डिवाइड पहले होता है, ठीक है ना। तो हम इसको पांच से काट सकते हैं, पा, पांच दहम पचास और ये पांच दिया पंद्रह, अब इसके आगे ये कट नहीं सकता, तो hundred plus eleven, eleven into ten क्या हो जाएगा one hundred ten divide by three. अब एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पे बच्चे बहुत गलती करते हैं, यहीं पे गलत हो जाता है, यहाँ पे आप गलती नहीं करना है। यहाँ पे हम इसको एल सी एम नहीं लेंगे, यानी कि लघुत्तम नहीं लेंगे, ठीक है, लघुत्तम नहीं लेंगे, क्यों? क्योंकि हमको बॉडमास का रूल फॉलो करना है, उसके लिए पहले डिवाइड करेंगे, जो भी आंसर आएगा उसको हम इसके साथ प्लस करेंगे। तो z equals to hundred, एक सौ दस को हम तीन से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा छत्तीस दशमलव छह आएगा, ठीक है, तो छत्तीस पॉइंट छह आएगा। अब इसको ऐड करेंगे तो एक सौ छत्तीस पॉइंट छह ये आ गया आपका Bahulak Mode, क्लियर है। तो इस प्रकार से बनेगा आपका यहाँ क्वेश्चन, तो ये हो गया आपका आंसर।
समझ में आया? तो ये होगा इसका सॉल्यूशन क्वेश्चन नंबर टू का। बहुत इजी था, फॉर्मूला बस आपको याद रखना है। क्लियर? यहाँ पे आप लिख लेना कि सतत श्रेणी में Bahulak, ठीक है ना, सतत श्रेणी में Bahulak, और इंग्लिश में वाले क्या लिखेंगे, mode in grouped series. Clear? तो यहाँ पे इसके पहले आप लिख लेना, जो लिखना है वो मैं बोल दिया उसको आप लिख लेना, इसको नोट कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर वीडियो समझ में आया तो लाइक करिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिएगा। Thank you. इस चैप्टर के नोट्स के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दिया गया है, वहां क्लिक करिए और इस चैप्टर के सभी वीडियोस के लिए ऊपर जो प्लेलिस्ट शो हो रहा है वहां क्लिक करिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए हमारे चैनल के लोगों पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.